आज का टॉपिक एक ऐसा टॉपिक है जो कॉमन होने के साथ साथ बहुत इंपोर्टेट भी है कॉमन इसलिए क्यूंकि महंगाई बहुत है बोल बोल के अकसर अपने नियर्स और डियर्स के साथ इस बारे में डिसकुशन्स करते रहते हैं और इंपोर्टेंट इसलिए क्यूंकि मनी सेव करना मतलब खुद को फानाइशली स्ट्रॉंग करना लाइफ बहुत अनप्रटेक्टेबल हो गई है कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं आजकल हर कोई चाहता है कि वो अपनी हर जूरत पूरी करने के साथ साथ हर शौंक भी पू पूरे नहीं हुए क्यूंकि वो unlimited होते हैं इस बात से समझ में ये आता है कि अच्छा और स्वस्थ जीवन जीने के लिए बहुत जादा चीजों की जरूरत नहीं होती प्रॉब्लम तो वहां आती है जहां हमारी इच्छाओं की कोई सीमा नहीं रहती हम पैसे को अपने पास लाने के लिए स्ट्रेस बढ़ाते जाते हैं और फिर भी पैसा हमसे दूर होता जाता है क्योंकि जितनी हमारी इंकम बढ़ती है उतने ही हम खर्च और बढ़ा लेते ह मैं कोई financial advisor नहीं हूँ लेकिन as a housewife जिस way में saving मैं करती हूँ बस वो ही experience आपके साथ share कर रही हूँ तो चलिए आप पहले बात कर लेते हैं कि कहां और कैसे हम पैसे की बरबादी करते हैं इंकम कितनी भी हो जाए unnecessary shopping ने पैसे की value को खतम कर दिया है जिसमें सबसे बड़ा रो लाइफ को easy कर दिया है उतना ही हमें फालतू की चीजों की shopping habits भी हो गई है यह apps इतने interesting offers देते हैं कि ना चाहते हुए भी हम चीजें buy करते रहते हैं और चाहे उस समान की कोई जूरत ना भी हो ऐसी चीजें घर में यहां वहां पड़ी रहती हैं और धीरे धीरे store room और store room से रदी में चली जाती हैं और आपको idea भी नहीं होगा कि पूरी life में कितने लाखों रुपे हम ऐसी shopping पे वेस्ट कर चुके हैं जब भी हम किसी shopping app पे offers चेक करते हैं तो कुछ ना कुछ buy किया ही जाता है लेकिन मैंने एक चीज experience की है अब कोई भी चीज buy करने से पहले मैं एक पर उस app को बंद कर देती हूं और आप बिलीव नहीं करेंगे विदिन थ्री मिनट्स मेरा shopping का इरादा कैंसल हो चुका होता है और दिन खतम होने से पहले पहले मुझे realize हो जाता है कि वाक्या ही मुझे उस चीज की कोई जरूरत नहीं है उसके बिना भी मेरा काम अच्छे से चल रहा है तो कोई भी चीज बाए करने से पहले दो बार खुझ से जरूर पूछें कि क्या सच में मुझे इस चीज की जरूरत है अगर जवाब हां में आए तो ही उसे बाए करें फूड एप्स पे attractive pictures of foods और उन पे मिलने वाले offers भी same ही काम करते हैं पर आप कुछ भी कहें बाहर का खारा हमेशा ही महंगा होगा और वो आपके बनाए खाने से healthy भी कभी नहीं हो सकता तो ready-made खाने की habit छोड़ दें तो बहुत सारी saving की जा सकती है weekends पे family के साथ time spent करना मतलब खुद को पूरे week के लिए refresh करना, every weekend family के साथ dinner पे बाहर जाने की बजाए, month के दो weekend घर पे ही special dinner ready करके बच्चत और enjoy दोनों किया जा सकता है मैं अपनी बात करूँ, तो every Saturday अपने और अपनी family के लिए special dinner को special way में present करती हूँ और planning के accordingly किसी occasion पे ही बाहर जाना पसंद करते हैं ऐसे ही कितने लाखों रुपे तो हम महंगी महंगी party wear dresses पे खर्च करते हैं, फिर जिसका एक या दो बार से ज़्यादा हम पहनना पसंद भी नहीं करते हैं, तो महंगी party wear dresses जो की एक time के बाद हमारी closers में ही पड़ी रहती हैं, उन पे खर्च करने की बजाए, dresses rent पे भी ली या off-season clothes की shopping भी money saving का एक good idea है, तो चलिए अब देख लेते हैं कि जरूरतें क्या हैं और ऐसी कौनसी जरूरतें हैं जिनका खर्च fix है और कौनसी जिनका smartly consumption करके money save की जा सकती है, मैंने इनको five categories में divide किया है, bill, rent, EMI, grocery and fees, इन में से तीन चीज़ें ऐसी हैं जिनका खर्च मे कोई कटोती नहीं की जा सकती, जैसे की rent, EMI and fees, बच्चों के school, college, extra classes and other activities की fees आप decide नहीं कर सकते, same as घर का rent, made की salary, ये सब वो खर्च हैं जो हर साल बढ़ते हैं बट उन में कुछ saving नहीं हो सकती, इसी तरह से EMI यानि की equated monthly installments जिसमें home loan, car loan, education loan और personal loans etc. included हैं, ये भी मंतली ऐसा खर्च है जो fix है, कोशिश करें कि EMI सिर्फ जरूरत की चीज़ों पर ही हो, phone, gadgets और furniture की buying save की हुए पैसे से करें, अब बात करते हैं वो खर्च जो हैं तो बहुत जरूरी, लेकिन smartly और systematically consumption से हम इन से काफी savings कर सकते हैं, यानि की bills and grocery. इन points के उपर detail में जाने से पहले मैं कुछ कहना चाती हूँ, क्यूंकि कुछ लोग सोच सकते हैं कि इतनी भी क्या कंजूसी करनी, तो बहुत simple सी बात है, अपने जूरत की चीज़ों पर भी खर्च ना करने को कंजूसी कहते हैं, और लापरवाही से चीज़ों का इस्तिमाल करने को कहते हैं, wastage of money, जिस घर में पैसों की wastage होती है, वहाँ savings कभी नहीं हो सकती, एक एक रुपे की कीमत समझने वाले लोग ही successful होते हैं, किसी ने कहा है, take care of coins, rupees can take care of themselves, यानि कि सिकों का खयाल रखें, note अपना खयाल खुद रख लेंगे, coins जुडते हैं, तो note बनते हैं अगर किसी product की कीमत 100 rupees है और आपके पास सिरफ 99 rupees है, then you cannot buy that product, तब हमें उस एक रुपे की कीमत का पता चलता है, बात करें bills की, तो newspaper bills के इलावा, electricity, phone, medical और transport पे होने वाले वो खर्च जिनका carefully use हमें कुछ saving दे सकता है, घर के हर member को पता होना चाहिए, कि जरूरत ना होने पे electrical switches off होने चाहिए, phone का use करें, misuse नहीं, महंगे transport facilities में कुछ कटोती करके public transport जैसे की bus या auto रिक्षा का इस्तिमाल, अगर cab का ही इस्तिमाल करना चाहते हैं, तो pool option यानि की cab sharing option ले सकते हैं, वो काफी सस्ता पड़ता है, या petrol saving methods का use करके, petrol पे होने वाले खर्च को कम करना, आप माने ना माने, लेकिन healthy खाना और regular exercise जैसी habits कहीं न कहीं आपका बहुत सारा medical खर्च बचा सकती हैं, क्यूंकि आज की date में medical सबसे महंगा होता जा रहा है, चलिए ये सब हम कर भी लें, तो भी कैसे पता चलेगा कि हमने कितने पैसे save किये हैं, उसके बारे में भी बात करते है लेकिन अभी point grocery बाकी है, grocery shopping से पहले listing तांकि कोई important चीज लाना भूल ना जाएं और कोई ऐसी चीज बाय ना कर लें जो already घर में मौझूद है, इससे money waste के सासा समान की बरबाधी भी होती है, 3 months तक अपनी income और छोटे सचोटे खर्च को लिखने से हमें average पता चल जाएगी, और जिस दिन से आपने लिखना शुरू कर दिया, समझ लें उसी दिन से आपने पैसे को waste करना छोड़ के saving करना शुरू कर दिया, क्योंकि लिखने की आदत ही हमें बताएगी कि हमने कहां कहां फिजूल खर्च किया है, जिसे next time से रोका भी जा सकता है, तो करना ये है कि normally ज saving account में deposit करवाएंगे और भूल जाएंगे, ऐसा आप तभी करेंगे जब आपके पास उस पैसे को save करने का कोई reason होगा, वो reason अपनी कोई मनपसंद चीज बाई करने से लेकर कोई trip organize करना या किसी ऐसी जगा invest करना भी हो सकता है, जहां से आपको अलग से एक earning शुरू हो जाए Every month अगर हम अपनी salary का 20 या 10% भी save करें तो भी एक time के बाद वो ही saving एक बड़ा amount बन सकती है, लेकिन बड़ी खोयशों को पूरा करने के लिए wait करने का मतलब ये नहीं कि छोटी छोटी इच्छाओं को भी मारते रहें, ऐसा करने से obviously जीवन नीरस हो जाएगा, हर घर की income और तरहां से divide करें कि basic जरूरतों के लिए 50%, शौंक पूरे करने के लिए 30% and saving के लिए 20% amount पहले ही निकाल लें, ऐसा करने से आपके पास हर चीज के लिए decided amount आ जाएगा, अब कोशिश ये होनी चाहिए कि कुछ भी हो जाए इसी में ही खर्च करना है, clothes, footwear या घर के किस member की क्य demand है, और किसकी demand पहले पूरी करना ज़रूरी है, वो भी according to your budget उसकी भी list ready होगी, priorities को top पे रखें और बाकी सब चीजों को hold पे, ऐसा करने से बच्चों को patience रखना भी आ जाता है, एक और चीज जो saving में बहुत help करती है, वो है बच्चों को दी जाने वाली pocket money, अब आप कहें value नहीं समझते, आप बच्चों को कितना भी समझाएं कि खर्च कम करो वो नहीं समझेंगे, लेकिन pocket money देना और ये कह देना कि आपको इसी में अपने friends के birdies के लिए gift और अपना friends के साथ outing का खर्च भी manage करना होगा, and yes, they can buy their favorite things by saving money, और आप देख के हरान हो जाएंगे कि व बच्चे saving करना सीख जाते हैं, ऐसे बहुत सी चीज़ें होती हैं, जिनके बारे में मैं पहले से जानती हूँ, बट जब भी मेरा कोई अपना मुझे उसी के बारे में समझाता है, तो मुझे अच्छा feel होता है, लगता है कि सब कुछ remind हो गया, इसी तरह से आप सब के साथ मेरा एक अलग सा रिष्टा बन गया है, तो जिस भी चीज से आपको थोड़ा सा भी फाइदा होता हो, उस पे वीडियो बना के आपको motivate करने की कोशिश करती हूँ, जितने points मैंने आपके साथ share किये हैं, ये वो हैं जो आप भी जानते हैं, और अगर बड़े से बड़ा financial advisor भी हमें best advice भी दे दे, तो भी उसको implement किये बिना हमें success नहीं मिल सकती, ये सारे savings के वो रास्ते हैं, जो हैं तो थोड़े मुश्किल, बट practical हैं, तो if you want to save some money on regular basis, तो कुछ rules बनाएं, और उन्हें proper follow भी करें, कुछ भी नहीं है मुश्किल अगर ठान लीजिए, आप सब का likes और comment के through मुझे मिलता रहता है, नए viewers से request कर रही हूं कि if you like my video then please subscribe to my channel with bell icon, you can follow me on facebook and instagram, link is in description box, so see you in the next video, till then bye, take care and stay healthy.